नमस्कार दोस्तों, जैसा कि अभी सीजन आने वाला है गेहूं की कटाई का और चल भी रहा है, तो दोस्तों हमारे किसान भाइयों को एक ऐसे रीपर की ज़रूरत है जो कि गेहूं की फसल बेहतर तरीके से काट के किसानों को दे सके, क्योंकि भाई साहब भूसा की जो समस्या है वर्तमान में बहुत ज़्यादा बनी हुई है। तो दोस्तों आज हम आप पहुँचे हैं golden agriculture work Mansa Punjab के अंदर और हमारे साथ जुड़े हैं सर जिन जो कि गोल्डन एग्रीकल्चर वर्क के रीपरों को डिज़ाइन करते हैं और किसानों के लिए बेहतर रीपर जो है बनाते हैं, उनसे संपूर्ण जानकारी लेने वाले हैं। नमस्कार सर।
नमस्कार सर।
सबसे पहले सर अपना परिचय हमारी ऑडियंस को।
नमस्कार सर, हम पंजाब से Golden Agriculture Works से और पिछले जो 25 साल से हमारा जो रीपर बनाने का काम है और अभी भी हम शुरू से स्टार्टिंग से हम रीपर बनाने का कहना मतलब कि बेच रहे हैं, सेल कर रहे हैं, तो बहुत पुराना हमारा काम है रीपर बनाने का। ऐसे
तो दोस्तों देखा आपने, 25 साल से जो इंसान रीपर बना रहा हो उसको रीपर की क्वालिटी किसानों के लिए कैसी बेहतर होनी चाहिए पूरा अंदाज़ा और भरोसा होता है, पूरी जानकारी लेंगे। सबसे पहले तो हमें ये बताएं सर, इसके अंदर जो आपने ब्लेडों वगैरह की क्वालिटी रखी हुई है वो किस तरह की रखी हुई है और कौन सी कंपनी वगैरह की ब्लेडें लगी हुई सर?
जो जी इसमें ब्लेड जो हम लगा रहे हैं जी, एक नंबर क्वालिटी जो शार्प कंपनी का ओरिजिनल ब्लेड है जी, जो इसमें हम लगा रहे हैं, बढ़िया।
जी जी। अच्छा जी,
इसके जो फैन बेल्ट वगैरह है सब ए टू जेड कंपनी के लगाए हुए हैं जी।
बहुत बढ़िया। तो यहाँ पर भाई साहब आपको जो ब्लेडें वगैरह हैं शार्प कंपनी की मिलेंगी और बेहतर कंपनी की ब्लेडें हैं और स्टैंडर्ड कंपनी की आप देख सकते हैं फिंगर वगैरह लगाई गई हैं जो कि प्रॉपर तरीके से फसल वगैरह की कटाई करने में सक्षम है।
और
अच्छा सर, कई कंपनियों को मैंने देखा हुआ है जो पंखुड़ियाँ इसके अंदर लगी हुई हैं, तो ये कुछ लोकल मटेरियल के फाइबर क्वालिटी की लगा देती हैं। आपने किस तरह की, की जो है इसके अंदर पंखुड़ियाँ लगाई हुई हैं सर?
नहीं, ये जो हम, हम एकदम बेस्ट क्वालिटी की इसमें फाइबर की लगाई हुई है जी।
जी जी
बाहर से हम मतलब ये जहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग होती है लुधियाना वगैरह, जहाँ से हम माल लेते हैं और वहाँ से लेके जहाँ पर हम डायरेक्ट मंगवा लेते हैं कहने का मतलब।
जी, बहुत बढ़िया। मतलब भाई साहब क्वालिटी वगैरह की जो ग्रेडिंग का ख्याल है वो कंपनी ने रखा हुआ है। अच्छा ये सर तीन कन्वेयर बेल्ट वाला जो है रीपर है अपना, तो कौन कौन सी फसलों को काटने में सक्षम है सर ये?
जी जैसे मानो जी अप टू चार या पाँच फीट तक जो फसल होती है उसके काटने के लिए बढ़िया है। हाँ जी,
अच्छा, मतलब दोस्तों इससे आप जो है तीन चार फीट तक की फसलें काट सकते हैं, पाँच फीट तक की, मतलब गेहूं जैसी धान जैसी फसलों की आप कटाई बड़ी आसानी से इससे आप
हाँ जी, हाँ, गेहूँ, धान, सरसों, हाँ
जी बहुत आसानी से करने वाले हैं। अच्छा सर, इसमें जो हमारा ट्रैक्टर में ये इंस्टॉलेशन होने वाली है तो आप फ्रंट और बैक दोनों तरह के रीपर बनाते हैं, तो इसमें जो अपना फ्रंट में इंस्टॉलेशन होने वाली है इसकी फ्रेम वगैरह की क्वालिटी और मजबूती का कैसे ध्यान रखा सर आपने?
हाँ जी। और फ्रेम जो देखो जी, हम इसमें जो जे वाला बैक वाला रीपर है, जे वाला ट्रैक्टर के बैक में लगेगा, तो इसमें जो हम मटेरियल वगैरह सब यूज़ किया है, हैवी क्वालिटी बढ़िया माइल्ड स्टील जो यूज़ की गई है।
जी जी। अच्छा जी। जी।
और इसका जो कहने का मतलब इसमें भी हम अलग अलग काफ़ी क्वालिटीज़ आती हैं इसमें। तो हमारा हमारा ये वाला मॉडल है जो सुपर डिलक्स मॉडल है हमारा, तो कहने का मतलब पूरा हैवी ड्यूटी मटेरियल इसमें सब लगाया गया है जी।
अच्छा अच्छा। अच्छा जी। जी जी।
सब जो इसकी फैन बेल्ट है, इसके जो बेल्ट है, इसमें जो बैरिंग वगैरह सब लगाए गए हैं, बढ़िया कंपनी के लगाए हुए हैं, एक नंबर माल है कहने का मतलब।
जी। अच्छा सर, इसमें जो अपना मेन होता है गियर बॉक्स, तो ये गियर बॉक्स आपने किस तरह का रखा हुआ है सर?
हाँ। गियर बॉक्स जी देखो, जो हम इधर हमारे खुद तैयार होता है ये वाला गियर बॉक्स हम खुद इधर से तैयार करते हैं, जो हमारे कारीगर हैं, तो बढ़िया कहने का मतलब इसमें बैरिंग वगैरह सब ग्रीस वगैरह सब ए टू जेड का बढ़िया क्वालिटी लगाई हुई है।
अच्छा जी। जी। मतलब हमारा किसान जो है यदि इसमें समय समय पे ग्रीसिंग और ऑयल करता रहे तो उसे कभी भी दिक्कत देखने के लिए नहीं मिलेगी।
करता रहे नहीं आएगी।
दसों साल तक आपका जो है रीपर साथ देने वाला है।
हाँ जी।
अच्छा सर, इसमें यदि हम बात करें गियर बॉक्स की, तो हमारे किसान भाई ये जानना चाहते हैं कि गारंटी वारंटी का आपने किस तरह से ध्यान रखा?
इसमें सर हम गारंटी जो देते हैं गियर बॉक्स और हाइड्रोलिक पंप होते हैं जो उसको उठाने के लिए, उसकी हम एक साल की गारंटी देते हैं फुल जी।
जी जी। बहुत बढ़िया भाई साहब, हाइड्रोलिक पंप भी में आपको गारंटी मिलने वाली है और ये सिर्फ गोल्डन एग्रीकल्चर यानी कि गोल्डन रीपर में देखने के लिए मिलेगी। साथ ही साथ दोस्तों अब हम बात करें सर इसमें जैसे कि आपने बेल्ट्स वगैरह लगाए हुए हैं, गियर टू गियर जो ऑपरेट होने वाला है रीपर, कई कंपनियां चैन इस्तेमाल करती हैं, तो अपना बेल्ट लगाने का क्या कारण रहा सर इसमें?
हाँ जी, हाँ जी। अ, सर इसमें बेल्ट इसीलिए लगाते हैं, देखो जो जैसे छोटी फसल होती है ना, उसके लिए बेल्ट बढ़िया रहता है।
जी जी।
वो क्यों है, जैसे मानो बेल्ट अगर इसमें हम जहाँ चैन जमा दे भी देते हैं तो क्या है, जब रीपर कहने का मतलब वर्क कर रहा है, ठीक है, फील्ड में, उसमें क्या होता है, जब कई बारी जैसे कुछ आगे कुछ आ गया, पत्थर वगैरह कुछ भी आ गया, तो उसका जो चैन स्लिप नहीं करता, वो आपका तोड़ फोड़ करेगा।
जी जी। जी जी। जी जी। अच्छा जी। बिल्कुल बिल्कुल।
कहने का मतलब ये बात हो जाती है।
जी। और भाई साहब यहाँ पर रनिंग कंटिन्यू बरकरार रहे उसके लिए कंपनी ने तीन बेल्ट दिए हुए हैं, तो स्लीपेज वगैरह की भी समस्या आपको बहुत कम देखने के लिए मिलेगी। अच्छा सर, इसमें यदि हम बात करें भारत सरकार द्वारा जो सब्सिडी वगैरह हमारे किसान भाइयों को मिलती है, वो कितने परसेंट से और कितने परसेंट तक की लगभग होती है?
हाँ जी। इसमें देखो अलग अलग सरकार का अलग अलग रूल होता है जी।
जी जी।
जैसे मानो चालीस परसेंट से लेके साठ सत्तर परसेंट तक सब्सिडी इसमें मिल जाती होती है।
बहुत बढ़िया। मतलब दोस्तों अलग अलग राज्यों के हिसाब से अलग अलग सब्सिडी आपको देखने के लिए मिलेगी।
हम्म।
ये तो हो गया सर अपना तीन बेल्ट कन्वेयर बेल्ट वाला जो है रीपर है।
हाँ जी।
जैसे कि अपना ये पांच कन्वेयर बेल्ट वाला जो मल्टी क्रॉप रीपर रहता है, ये हमारे किसान भाइयों के लिए क्यों बेहतर है और पांच कन्वेयर बेल्ट वाला क्यों लेना चाहिए सर?
हाँ जी। पांच कन्वेयर बेल्ट ऐसे ही देखो जो को जैसे मानो आपने ज्वार, बाजरा, मक्का, जैसे मेरा हाइट वाली फसल काटने के लिए, जैसे दस बारह फुट जो भी फसल होगी उसके लिए ये वाला बढ़िया है जी रीपर।
जी जी। जी जी। अच्छा जी।
हाँ, जैसे इसमें
और ये कहना चाहिए अपना टू इन वन भी हो जाता है सर।
टू इन वन हो जाता है जी।
जैसे जी जी।
इसमें देखो जो दो बेल्ट है ये ऊपर वाले अलग हो जाएंगे, कल को इसको तीन वाला करना, तीन वाला बन जाता है जी।
अच्छा जी। मतलब दोस्तों इससे आप छोटी फसलें भी काट सकते हो और बड़ी फसलें भी काट सकते हो, और जबकि छोटे रीपर से तीन कन्वेयर बेल्ट वालों से आप सिर्फ छोटी फसल काट सकते हो, तो मेरे हिसाब से तो यही लेना बेहतर रहता है, है ना।
हाँ जी, हाँ ये बढ़िया रहता है जी।
टू इन वन है भाई साहब, पूरी मल्टी क्रॉप थ्रेसर जैसे भाई साहब मल्टी क्रॉप फसलों की कटाई करने वाला है।
अच्छा सर, इसकी यदि अपन बात करें, जैसे ये इसका जो कटर बार साइज है कितने फीट का होता है, मतलब कवरेज एरिया इसका लगभग?
जी सर, इसमें हम दो मॉडल तैयार करते हैं जी। देखो जो बड़े ट्रैक्टर जैसे तीस एच के ऊपर कोई भी ट्रैक्टर हो उसके लिए सेवन फीट ही लगता है जी, सात फीट का कटर बार होती है।
जी जी। अच्छा जी।
और जो मिनी ट्रैक्टर होता है जैसे पंद्रह एच हो गया, बारह एच जैसे युवराज वगैरह महिंद्रा का हो गया है ना, तो कम एच वाले, तो उसमें पाँच फीट वाला देते हैं जी।
बहुत बढ़िया। जी जी जी। बहुत बढ़िया। अच्छा सर, इसमें यदि बात करें कन्वेयर बेल्ट क्योंकि मुख्य भूमिका अदा करते हैं, इसकी क्वालिटी वगैरह का कैसे ध्यान रखा आपने?
हाँ जी। क्वालिटी कन्वेयर बेल्ट इसमें जो देखो, इसमें जो बेल्ट वगैरह हमने लगाया है ना जी, बढ़िया मोटे वाला तीन प्लाई बेल्ट लगाया हुआ है जी।
जी। अच्छा जी, मतलब तीन प्लाई के साथ में आने वाला आपको कन्वेयर बेल्ट वगैरह देखने के लिए मिल जाएगा।
हाँ जी हाँ। हाँ जी।
अब सर हमारे किसान भाई जैसे ये गोल्डन कंपनी का जो रीपर आता है, इसको यदि मंगाना चाहते हैं तो मंगाने की प्रोसेस क्या कैसी होने वाली है सर?
मंगाने की प्रोसेस ऐसे है जी, देखो हम आपको कंपनी का खाता नंबर दे देंगे, पहले एडवांस में हम बीस हज़ार रुपये पहले जमा करवाते हैं जी।
जी। अच्छा जी।
उसके बाद जो जैसे मानो आपने पेमेंट डाल दिया, जहाँ से हमने मशीन डिस्पैच कर देते हैं, और जैसे मानो पाँच से लेके सात दिन का हम टाइम लेते हैं वहाँ पर पहुँचाने का, तो उसके बाद जब वहाँ पर मशीन चली जाएगी, कस्टमर अपना मशीन अरेंज कर लेगा और बाकी पेमेंट हमारे को उसी अकाउंट में भेज देगा।
जी जी। अच्छा जी। बहुत बढ़िया। मतलब दोस्तों आप मात्र बीस हज़ार रुपये की बुकिंग राशि के साथ में इसे भारत के किसी भी कोने में मंगवा सकते हैं। और मंगवाने का तरीका यही है, डिस्प्ले में चल रहे मोबाइल नंबर पर संपर्क करना ना भूलिएगा। साथ ही ये वीडियो अधिक से अधिक किसान भाइयों के साथ में शेयर करिएगा। और जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, फॉलो और चैनल को सब्सक्राइब। जय जवान, जय किसान।